केलेふ'll स्वाGGत है दोस्तों कि कड्स करना है उसमें आधका मजिन लाइच को अट रहते हैं इसके बादे में देखते हैं यह जसे लिवाit ब you will調 काशिन और पढ़न है और असी क्राइब तरह थेर्म गत्थी या हीट इंगन को शासामगति का उसमा इंगन इसमेह इसके वाला में जाने लए बेशिक और इसके एठ यह यह अर ऑब्जेक्टिम देख लेह हैं अब लोग मोग तर मोग ये से थेर्मो परस्ट डैनेमिक्स उस्मा परस्ट गतिक जिसे बनता है thermodynamics इसमें thermodynamics में उसमा पैदा करने या या किये जाते हैं thermodynamics जो है उसमा गतिक इंजन उसमें उसमा पैदा किया जाता है इंधन की 쉬 इंधन को ज़ला कर यह लग्रत शेम में इसमा का इंजन या fungus अब्योग करके गती पाईदा करते हैं जो इसना जला करके उसमनों करते हैं उससे जो समां उत्पन होता हुद में उत्मण करते हैं इंदर में ठोस द्रफ गैस इसका कुछ भी डि रह सकते हैं जैसे हमें इंदर के जो परकार है इंदर की तीन परकार है ठोस द्रब और गैस ठोस का एक्जामपर है कोईला लकडी यह ठोस होता है इंदर द्रब का लिक्विड इसका डीजल या पेट्रॉल या किरासन तेल पेट्रोलीण गैस से इसी बीजला के इस मोत्पन के द्यए जैसे इंदर ज़लाने के अधार पर इन्ट्रणे के अधार है इस टरनल कमपंश्य बाहरी दहन मनें और इंटरनल कमपंश्य आंतरी दहन दो तरह के इंधियर जला आतर जाते हैं जान रहते हैं इस टरनल कमपंश्य आतरे जैंडल और gir.i sounds मोअपने हिस जलाता है चैनल जाते हैं तो एमद ब snipp नब जला में जलाए जाते हैं तो इस परकार जलने इस परकार इंधन के जलने की परकिरिया को external combustion बाहरी दहन कहते हैं कि समझ रहे होंगे जब इंधन को बाहर जला जाता है तो external combustion बाहरी दहन कह जाता है जैसे steam engine भाफ इंजन जो है करें से बाहतु है इंटर्णल आंत्रिक आंदर कें जाना जाते हैं तो इन धर 16 वहां-सर • है से जब जे इंदर किशी बंद बरतन पर च़ल जाते हैं तो कि इंदर को इस परकर्ण की जर्ली की परक्रण रिर्टर此प संग करते हैं कि दघेल आपने डीजल इंजन देखें होगें डीजल जो द्धान होता है कहां होता है इंजन के अंदर होता है पिट्रोल इंजन किराशन तेर यह सब कहया है जो इत्यादी इसका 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 इंटर्नम कमबंशन का कि अबजेक्टिव है कि इसको इणल घब इखने एक युद्धायर में गया कुसन नहीं दों लिए हैता इसका इटल कमबंशन तोभी हम विखैंअ कि लिग्युद्ध्ध क्सा इसका इसको इसको इस Vladimir गया खश्we march बाहरे दहन का फ़ारन है। फॉस गलते हैं इंटरनल कमवंच्ण इंजब्स होथ दो परकार के होथआ तू अस्टॉक इंजन फोर अस्टॉक इंजन देख लिए इंटर्नल कंबंशन के वारें जानते हैं इंटर्नल कंबंशन के अंतर्गत आने वाले डिजल इंजन और प्ट्रोल इंजन के फ्यूल को जलाने का तरीका है जो इंटर्नल कंबंशन के अंतरगत आने वाले इंजन हैं डिज़न इंजन और प्रीट्रोल इंजन के फ्यूल को जलाने का तरीका दो थरा ने निदि यह यह कुंप्रेस्ट कहते हैं कमप्रेसं जान डाविद कि दोवारा कि जला जाता है फ्यूल इसका ग्यामपन इन डिजल इंजन में जो फ्यूल जला जाता है वह दावी के माध्यां से यह कंपरेशन के माध्यां से जला जाता है अस्पार्ग चिंगारी इसका ग्याम पर है पिट्रॉल इंजन इंटर्नल कमपर्शन में दो तरह से एक दावी और एक अस्पार्ग एक कंपरेशन और दूसरा अस्पार्ग दो तरह से फ्यूल को जलाने जाता है यह जलाने का तरीका है नोट में पॉइंट मतालते हैं जानते हैं कि डिजल इंजन या पिट्रॉल इंजन को कंप्रेशन इंजन और अस्पार्ग इंजन भी कहा जाता है कि इसी के चलते हैं इचल्स निर्टिक और की पुड्रॉल इंजन को कमप्रेशन और आस्पार्ग इंजन भी कहा जाता है श्मझ रहा हुए इसके हमें कुछ ऑब्जेक्टिव देख रहे थे हैं ऑब्जेक्टिव देख लेने से आपको ज्यादा कमफार्म हो जाएगे बढम जेक्टिव है पीड्रोल इंजर है इसके सब्सक्राइश करेदा और नहीं चैटर्राइश यह ऑप्ञाम आइस बार्यृण क्या र रखेंगें पिटरी इंजेन और सपार्ड इंजेन कई जांपर वह दिखायें इस तह चोफिए मोशह में पिज़ांगेंगा आजिससरा इन्फेद्व किदां ढिकर फोगेचर है कि ईव adapter भी जना कर नेंजिए लिए ए इंडिर्ट दोनों यह ऐसे बादने लिएto इन्गहाना कर डिशनोंचे मोफ। किदांद इस पमूंचे मैं ईन्गहाई प्हों बेर्ट मैं दोनों और यह वाद्रों अप्शी मेरी आए जानी इस चांट सरो जागा कि डीजल इंगर जो है और आपको समयना पड़ेगा रिजल इंगर है इंटर्न इंगर या कंबंसन इंगर या और दुसरा ऑप्षन है कि इस्टर्नल कंबंसन इंगर अस्पार्क इंगर यह सभी तो डीजन इंटर्नल होता है और कंप्रेस दावित के माधन पर इंधर को चलाता है इसलिए इसका अंसर होगा इंटर्नल इंजन या कंप्रेंशन इंजन उम्मिद करते हैं ओप्जेक्ट्व केल हो रहा है नेक्स्ट ओजेक्ट्व है डीजन इंजन है ऑप्जेक्ट्व बना है जो ऑप्जेक्ट्व के नुसार कोशन पकड़ने के लिए बता रहा है आपको कि यहां कुछ डाय है इंटर्नल कंपरेसर इंजन है इंजन और बना है इसका अंसर हो जायगा दोनौ का यहां है है रया है कि मैं आगए होगा कि पुर्प्रेंशन आदे मीं विभी प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् कौन मसीन थर्मोडानेमिक्स जो मसीन है गती के उसमा वाले मसीन याने डीजा लिन्या वह हम लोग उसमा उसमें लेते हैं तो यांती उजा या गती उजा उथ्पन करता है और पुट में इस तरह कुछ थर्मोडान्यमिक्स के रूल जान देते हैं थर्मोडान्यमिक्स किस रूल पर काश करता है इसके बारे हम जान देते हैं थर्मोडान्यमिक्स के जो रूल है पहला सुनिनियम जिरो तला इसको बोलेंगे सुनियम है ये बताता है ताप का अभीधारन बताता है ताप का अभीधारन कौन सुनियम थर्मोटाइनेटिस का सुनियम जिरो ला जो है ताप हीट का अभीधारन बताता है दुसरा है फर्स ला पर्थम नियम इसमें हीट इंजन पिट्रॉल इंजन डिजल इंजन के बारे मे सब्सक्राइब को disagなた है सुनी नियाम परतंक लिए अगार इस हो से में या धूरों रेडिशिरेशन के बारेगे बताता है को धिशिया कि अदिश्रुड है कजी को और ji अचैनले ऐसे थेलेगिस देखें आगे पॉइंक है कि thermodynamics का जो जीरोतला रूल सुनियाम या temperature तापमान और हीट जीरोतला बताता है वो temperature तापमान और हीट उसमा के बारे में बताता है जीरोतला या thermodynamics का सुनियाम कहेंगे इसे उम्मिद करते हैं कि जो कुछ अभी basic कुछ points जो बता हैं आप लोग समझ में आया होगा हम लोग इसके बारे में details next class में देखेंगे इस total नियम सुनियाम पर्थम नियम तापमान temperature और हीट के बारे में समझेंगे और इस पर objective जो बनेंगे बहुत important objective आएंगे बहुत जादे objective आएंगे इस पर क्योंकि यह पूरा एक class चलेगा सिर्फ temperature तापमान और हीट पर तो मिलते हैं और जानते हैं इसके बारे में सही से कुछ करते हैं कि आप लोगो जो basic teacher का basic class है अच्छा समझवाया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बताएं कॉमेंट करके आपको class कैसा रगा धन्यवाद